A very welcome to JE classes Meerut परिवार। हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है प्रीति परिहार और आप हमारे साथ पढ़ रहे हैं fundamentals of electrical engineering. Last lecture में हमने क्या कंप्लीट करा था? हमने कंप्लीट करे थे डिफरेंट टाइप के सोर्सेज, जिसमें क्या था, इंडिपेंडेंट सोर्सेज थे, डिपेंडेंट सोर्सेज थे। इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट सोर्सेज में भी वोल्टेज और current दोनों टाइप के हमने क्या पढ़ लिए थे, सोर्सेज को कवर कर लिया था। तो आज जो हमारा टॉपिक है आज के लेक्चर का, वो टॉपिक हमारा है किरचॉफ्स लॉ। ये जो हमारी यूनिट चल रही है, यूनिट कौन सी चल रही है, डीसी सर्किट्स चल रही है। तो डीसी सर्किट में तुमने ये सब पढ़ा था, ठीक है। तो किरचॉफ्स लॉ भी जो तुम्हारे एप्लीकेबल यहाँ लगाए जाते हैं वो तुम एसी में भी लगा सकते हो और डीसी में भी लगा सकते हो, लेकिन तुम जो यहाँ पर पढ़ रहे हो वो कौन से पढ़ रहे हो, डीसी सर्किट ही पढ़ रहे हो। तो इसलिए हम यहाँ पर सिर्फ किससे, कौन से वाले सोर्सेज लगा के सर्किट को सॉल्व करेंगे, डीसी सोर्सेज को ही यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं किरचॉफ्स लॉ कि किरचॉफ्स लॉ होता क्या है। किरचॉफ जो थे, किरचॉफ क्या थे, साइंटिस्ट थे, जिन्होंने क्या करा था, कोई भी तुम्हारे सर्किट हैं, electrical सर्किट हैं, उन electrical सर्किट को सॉल्व करने के लिए, ताकि चाहे बेसिक सर्किट है कोई, चाहे थोड़ा कॉम्प्लेक्स सर्किट है, बेसिक सर्किट भी हो सकता है, कॉम्प्लेक्स सर्किट भी हो सकता है, कैसा भी electrical सर्किट है, उन सर्किट को सॉल्व करने के लिए क्या करे थे, कुछ लॉज दिए थे, जिसको उन्हीं के नाम पर क्या कह दिया, किरचॉफ्स लॉ। तो किरचॉफ्स लॉ किस लिए यूज होता है, electrical सर्किट को सॉल्व करने के लिए, उसमें वोल्टेज और current की वैल्यूज निकालने के लिए, किसी भी ब्रांच में वोल्टेज निकालनी है, current निकालनी है, उसके लिए हम किसका यूज करते हैं, किरचॉफ्स लॉ का यूज करते हैं। तो ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, किरचॉफ्स ये लॉ। ये लॉ पहले भी तुमने पढ़ा होगा, कुछ बच्चों ने इलेवन ट्वेल्थ से आए हो तो इसमें क्या होगा, किरचॉफ्स लॉ पहले भी स्टडी करा होगा, तो इसे एक बार हम और यहाँ पर देख लेते हैं। किरचॉफ्स लॉ दो लॉ थे जो इन साइंटिस्ट ने दिए थे। किरचॉफ्स ने किरचॉफ्स ने कितने लॉ दिए थे, दो लॉ दिए थे, फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ। क्या भी बोलते हैं इन्हें, किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ भी कहते हैं, इसे क्या भी कहेंगे, किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ, या फिर किरचॉफ फर्स्ट लॉ का हो, या एक और नाम क्या है, किरचॉफ, फुल नहीं लिख रहे हैं, के लिख रहे हैं खाली, इसे समझ जाना कि किरचॉफ कैसे, Kirchhoff current law, Kirchhoff current law, जिसे शॉर्ट में क्या कह देते हैं, केसीएल। किरचॉफ current लॉ को ही शॉर्टकट में क्या कहते हैं, केसीएल, या फिर junction law, Kirchhoff junction law.
ठीक है, ये इनके डिफरेंट डिफरेंट नाम है फर्स्ट लॉ के। किरचॉफ फर्स्ट लॉ का हो या फिर किरचॉफ current लॉ का हो या किरचॉफ जंक्शन लॉ या नॉर्मल जंक्शन लॉ भी इसे कह सकते हैं। तो ये फर्स्ट लॉ के डिफरेंट डिफरेंट नाम है। सेकेंड लॉ है, इसे किरचॉफ सेकेंड लॉ का हो या तो किरचॉफ सेकेंड लॉ या किरचॉफ वोल्टेज लॉ। ये current लॉ, एक current के लिए लॉ दिया था और एक किसके लिए दिया था, वोल्टेज के लिए। तो सेकंड वाले का नाम क्या दे दिया, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, जिसे शॉर्टकट में कह देते हैं केवीएल। और जैसे ये जंक्शन लॉ है, ये होता है किरचॉफ लूप लॉ। किसका होता है ये, लूप लॉ। वो जंक्शन का है और ये किसका है, लूप का। ठीक है, तो ये होते हैं किरचॉफ्स के लॉ, फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ। फर्स्ट लॉ का इन नाम से भी कह सकते हैं और सेकंड लॉ को इस नेम से भी कह सकते हैं। तो पहले जो हम स्टडी करेंगे, जो यहाँ बताएंगे वो कौन सा लॉ बताएंगे, फर्स्ट लॉ बताएंगे, जिसे क्या कहते हैं, किरचॉफ्स current लॉ या किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ। ठीक है, तो किरचॉफ current लॉ या फिर शॉर्टकट में हमने इसे क्या कहा, KCL। Kirchhoff's current law हमारा क्या कहते हैं, किरचॉफ्स current लॉ ये बताता है कि किसी नोड पर या किसी जंक्शन पर, जंक्शन रूल भी इसे कहा है कि जंक्शन रूल भी ये होता है या जंक्शन लॉ भी ये होता है, तो किसी भी नोड पर incoming current is equal to outgoing current. इस लॉ के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है कि किसी भी नोड पर, इन, इन एनी नोड या at any node, incoming current is equal to outgoing current at said node. इसका मतलब जिस नोड की हम बात कर रहे हैं, किसी कोई एक नोड हमें सेलेक्ट करना है, उस नोड पर इनकमिंग current और उस नोड पर आउटगोइंग current की वैल्यू हमेशा क्या होती है, इक्वल होती है। ये हमारा किसका लॉ होता है, किरचॉफ का लॉ होता है। ठीक है, तो किरचॉफ लॉ क्या है, एट एनी पॉइंट या at any node incoming current is equal to outgoing current. तो तुम क्या कह सकते हो, it states that, it states that incoming current at any node is equal to outgoing current, outgoing current at said node. Said मतलब जिस नोड के बारे में पहले बात करी गई थी उसी का, at said node. ठीक है, incoming current is equal to outgoing current. या फिर दूसरी डेफिनेशन हम क्या भी कह सकते हैं, incoming current is equal to outgoing current कहाँ है, कैसे कि मान लो ये कोई नोड है और इस तरीके से current फ्लो कर रही है। ये current यहाँ गई है, ये यहाँ गई है, ये यहाँ गई है। इसे हमने I one कह दिया, इसे आई टू कह दिया, इसे I three कह दिया। तो इनकमिंग कौन सी है? ये नोड है तुम्हारा, या ये जंक्शन है जे। तो जे जंक्शन पे देखो, एट एनी नोड लिख दो या जंक्शन लिख दो, ठीक है, इसीलिए इसे जंक्शन रूल भी कहते हैं। जे जंक्शन पे हम देख रहे हैं इनकमिंग current कौन सी है, तो फॉर्मूला तुम क्या भी लिख सकते हो इसका, इसका फॉर्मूला ये भी लिख सकते हो, incoming current is equal to outgoing current. अब इनकमिंग current जरूरी तो नहीं है एक हो, आउटगोइंग current जरूरी तो नहीं है एक हो, तो हम क्या भी लिख सकते हैं, sum of incoming current is equal to sum of outgoing current. यहाँ पे इनकमिंग current सिर्फ कितनी है, I one. Sum of outgoing current इस पॉइंट से आउटगोइंग कितनी है, दो है, तो I two plus I three, ये हो गया। तो ये हमारी क्या हो गई, डेफिनेशन हो गई, incoming current at any node is equal to outgoing current. इस इक्वेशन को हम और क्या लिख सकते हैं, I one minus I two minus I three equal to zero. इसको हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं, आई टू और I three को इधर लिया है। अब तुम्हारा क्या हुआ, जितनी भी current है किसी जंक्शन पर उनकी वैल्यूज किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है, लेकिन साइन देखो current का क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो हम ये भी कह सकते हैं algebraic sum of, algebraic sum of current is equal to zero. कि किसी भी जंक्शन पर at any junction algebraic sum of current is equal to zero. Algebraic sum का ये मतलब है कि जो हमारी इनकमिंग और आउटगोइंग current है उन्हें हमें किसके साथ लेना है, डायरेक्शन के साथ लेना है। इनकमिंग current की एक डायरेक्शन दे दो, पॉजिटिव दो या नेगेटिव दो, और आउटगोइंग current की एक डायरेक्शन दे दो, पॉजिटिव या नेगेटिव। अगर इनकमिंग को पॉजिटिव दे रहे हो तो आउटगोइंग को नेगेटिव दे दो, इनकमिंग को नेगेटिव दे रहे हो तो आउटगोइंग को पॉजिटिव दे दो। लेकिन जो एल्जेब्रिक सम होगा टोटल current का, वो हमारा क्या होगा, इक्वल जीरो होगा। पर मेन हमारा ये होता है कि incoming current is equal to outgoing current. इसी फॉर्मूले से हम ये भी कह सकते हैं algebraic sum of all current at any node is equal to zero. At any node all algebraic sum of current is equal to zero. इसी से ही हम एक और चीज कह सकते हैं, ये जो किरचॉफ्स current लॉ होता है, किरचॉफ्स current लॉ हमारा कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी शो करता है। यहाँ हम क्या कहते हैं कि ये और कौन सा रूल फॉलो करता है या और कौन सा लॉ फॉलो करता है, वो किसको फॉलो करता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को। किसको फॉलो करता है?
Conservation of, conservation of charge, ठीक है, ये इसे भी क्या करता है, फॉलो करता है Kirchhoff law. Conservation of charge का क्या मतलब है, किरचॉफ लॉ को हम दूसरी वर्ड्स में इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, at any node, at any node या at any said node incoming charge is equal to outgoing charge. क्या भी कह सकते हैं हम, किरचॉफ्स लॉ हम current की डेफिनेशन में ही, current की टर्म में नहीं, हम किसकी टर्म में भी किरचॉफ्स लॉ को डिफाइन कर सकते हैं, चार्ज की टर्म में। चार्ज की टर्म में क्या है, incoming charge, incoming charge at any node is equal to outgoing charge. ठीक है, तो हमने किरचॉफ लॉ को क्या कह दिया, किसी नोड पर जो इनकमिंग चार्ज होगा वो हमारा किसके बराबर होगा, आउटगोइंग चार्ज के होगा, उसी पॉइंट पर। किस पर, उसी पॉइंट पर, एट सेड नोड। जिस नोड की यहाँ बात हो रही है उसी नोड पर हमारा चाहे इनकमिंग चार्ज हो और आउटगोइंग चार्ज हो, वो हमेशा क्या होगा, इक्वल होगा। जैसे मान लो यहाँ Q1 दिखा दिया, यहाँ पर Q2, यहाँ Q3, ये नोड हो गया, ये Q4, Q5, ये चार्ज दिखा दिया। देखो ये नोड है हमारा, या जंक्शन है, ये जंक्शन या नोड कह दिया। इस जंक्शन पे जितना इनकमिंग चार्ज है वो इक्वल होगा किसके, आउटगोइंग चार्ज के। तो इनकमिंग चार्ज कितना है, Q1, Q2, Q3, ये तो नोड पे या जंक्शन पे इनकमिंग है। आउटगोइंग कितना है, Q4 और Q5, दो हमारे क्या हो गए, आउटगोइंग हो गए। तो incoming node is equal to outgoing node. Charge के टर्म में भी हम ये कह सकते हैं और current की टर्म में भी कह सकते हैं। अब यही से ही, चार्ज से ही हमारा current भी डिफाइन हो जाता है। जैसे यहाँ पर हमने क्या कहा, incoming charge is equal to outgoing charge. यहाँ पर अगर दोनों तरफ हमने क्या ले लिया, अगर डिफ्रेंशिएशन ले लें, अगर यहाँ पर दोनों तरफ हम क्या ले लें, डिफ्रेंशिएशन ले लें, तो ये बन जाएगा D Q upon D T, D Q two upon D Q T, D Q three. तो यहाँ से हम क्या भी लिख सकते हैं, डी क्यू डी क्यू की जगह हर जगह आई आई भी लिख सकते हैं। तो I one plus I two plus I three is equal to I four plus I five. तो ये हमारा किसका लॉ भी होता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज का। इसका मतलब कंजर्वेशन ऑफ चार्ज या किसी भी चीज का कंजर्वेशन क्या होता है, incoming is equal to outgoing, वही हमारा क्या होता है, कंजर्वेशन। या फिर नेट चार्ज, यहां पर हम क्या भी, क्या भी कह सकते हैं, net charge is equal to zero. Sign के साथ ले रहे हैं कि किसी भी सरफेस पे जो नेट चार्ज होता है वो इक्वल किसका होता है, किसी भी नोड पर। इसका मतलब किसी भी नोड पर कभी भी कोई चार्ज नहीं होता, हमेशा नेट चार्ज कितना होगा, जीरो। किसी भी नोड पर कभी भी कोई चार्ज नहीं होगा क्योंकि इनकमिंग चार्ज आउटगोइंग जितना आएगा उतना चार्ज चला जाएगा, नोड पर कभी कोई चार्ज नहीं होगा, इसलिए हम क्या कहते हैं नेट चार्ज जो भी होगा वो जीरो होगा। नेट current जो भी होगी वो क्या होगी, किसी भी नोड पर जीरो होगी। ठीक है, तो किसी भी नोड पर ना तो कोई चार्ज होता है ना ही कोई current होता है। current या चार्ज जो भी होता है तुम्हारा किसमें होता है, ब्रांचेस में होता है। तो ये हमारा किसको डिफाइन करता है, कौन सा लॉ ये स्टेट करता है, किरचॉफ्स लॉ स्टेट करता है। चाहे सर्किट लीनियर हो चाहे सर्किट नॉन लीनियर हो, किरचॉफ लॉ हमारा हर जगह वर्क करता है। एक्सेप्ट क्या इसका एक्सेप्शनल है कि कहां पर किरचॉफ लॉ वर्क नहीं करता, लिमिटेशन क्या है इसकी, लिमिटेशन अगर हम कहेंगे तो मेन जो लिमिटेशन है वो इसकी क्या होती है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में। अगर कहीं पर हमारे जो एलिमेंट है या नेटवर्क है, मेन नेटवर्क, अगर हमारा कहीं पर नेटवर्क डिस्ट्रीब्यूशन टाइप है, एक लम्प्ड नेटवर्क होता है, जैसे तुम्हें अभी एक्टिव पैसिव बताए थे, इसमें तुम्हारे कोर्स में था नहीं तो नहीं बताए थे, एक डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, एक लम्प्ड होता है। अगर कहीं भी कोई एलिमेंट है या कोई लाइन कहीं पे दे रखी है, उसमें जो तुमने सोर्स लगाए हैं, एलिमेंट लगाए हैं, वो पूरी लाइन पर डिस्ट्रीब्यूट नहीं है बल्कि किसी एक जगह पर है, तो वो वाले नेटवर्क तो होते हैं जहां केवल किसी एक जगह पर पूरा का पूरा सिस्टम को शो कर दिया है, वो तो होते हैं लंप नेटवर्क। कौन से नेटवर्क, लंप। लेकिन अगर किसी चीज की वैल्यू पूरी लाइन पर डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, वो नेटवर्क होता है डिस्ट्रीब्यूटिव। अब क्योंकि हमें पूरी लाइन पे पता नहीं होता किसका कितना रेजिस्टेंस कहाँ तक है, कहाँ पर इंडक्टेंस है, कहाँ कैपेसिटेंस है, इसलिए हम कौन सा लॉ नहीं लगा सकते, किरचॉफ के लॉ नहीं लगा सकते, दोनों ही लॉ, किरचॉफ का चाहे current लॉ हो चाहे किरचॉफ का वोल्टेज लॉ हो, अगर नेटवर्क तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप है तो हम उसमें ये लॉ नहीं लगा सकते। ये लॉ जो हमारा यूज होता है वो कौन से नेटवर्क में यूज होता है, लंप। कौन से लम्प्ड में ही हम इनको क्या करते हैं, यूज करते हैं। लम्प्ड नेटवर्क कहाँ होता है, जब हम पूरे कंप्लीट नेटवर्क को एक छोटे से पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। जैसे मान लो कहीं पे डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है और ये कह दिया इस यहाँ डिस्ट्रीब्यूटिव एलिमेंट है, तो तब हमें क्या करना पड़ता है, उस डिस्ट्रीब्यूटिव एलिमेंट को पहले लंप में चेंज करना पड़ता है, उस पूरे एरिया के रेजिस्टेंस को छोटा एरिया मानना पड़ता है, मतलब एक छोटे रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करना पड़ता है कि माना इस पूरे का रेजिस्टेंस है आर, इस पूरे का इंडक्टेंस है एल, इस पूरे का इंडक्टेंस है सी। इस तरीके से पहले उसे लंप में चेंज करते हैं, तब कौन सा लॉ लगा सकते हैं, किरचॉफ लॉ। तो डिस्ट्रीब्यूटिव में किरचॉफ लॉ नहीं लगता, किरचॉफ लॉ सिर्फ किसमें लगता है, लंप नेटवर्क में लगता है। तो ये हमारा कौन सा लॉ हो गया, किस लॉ के बारे में यहाँ बात हो गई, किरचॉफ्स लॉ के बारे में बात हो गई। तो अगर कहीं पर भी तुम्हें किरचॉफ्स लॉ लगाना है, कोई न्यूमेरिकल करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, किरचॉफ लॉ को बहुत इजीली फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लो तुम अपनी मर्जी से ही कोई न्यूमेरिकल यहाँ पर कर लो।
ये देखो, ये हमने बहुत सारे जंक्शन बना दिए। और अब current मान लेते हैं कि माना यहाँ से आ रही है फाइव एम्पियर current, यहाँ से आ रही है थ्री एम्पियर current, यहाँ पे current नहीं दे रखी, आई लिख रखा है, यहाँ जा रही है थ्री एम्पियर, यहाँ current नहीं दे रखी, ठीक है, यहाँ आ रही है टेन एम्पियर और यहाँ current नहीं दे रखी। तो अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, देखो अलग अलग जंक्शन बने, एक जंक्शन ये रहा जे वन, एक जंक्शन ये रहा जे टू, एक जंक्शन ये रहा जे थ्री, और तीन अननोन current है I one, I two, I three, और कुछ ब्रांचेस में current दे रखी है। तो हम यहाँ क्या लगा सकते हैं, यहाँ हम किरचॉफ्स लॉ लगा सकते हैं, और किरचॉफ लॉ की हेल्प से current लॉ, अभी current लॉ बताया तो एक छोटा सा एग्जांपल current लॉ का शो कर दिया, सिर्फ current current की वैल्यू यहाँ पर शो करी है, ठीक है। और हम यहाँ क्या फाइंड कर सकते हैं कि किसी भी ब्रांच में कितनी current होती है। तो कैसे देखो, जैसे यहाँ फाइव एम्पियर इस नोड पे current कितनी आ रही है, फाइव एम्पियर, और ये इधर से कितनी आ रही है, थ्री एम्पियर, और एक current यहाँ से क्या कर रही है, जा रही है। अगर ये अंदर को भी आ रही होती तब भी निकाल लेते, लेकिन हमने क्या करा, पहले शो कर दिया जाती हुई। तो I one जो इक्वल होगी वो किसकी होगी, इनकमिंग current के। Incoming current is equal to outgoing current. तो फाइव और थ्री, I one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जो अभी तक क्वेश्चन मार्क थी, I one आ जाएगी एट, कितनी आ जाएगी, एट एम्पियर। अब ये एट एम्पियर इस जे टू पे जा रही है और यहाँ थ्री जा रही है, तो ये कह रहे हैं आई टू में कितनी जा रही है, यहाँ पे पूछा है आई टू में कितनी current जा रही है, तो यहाँ आई टू में कितनी current जा रही है, जब एट यहाँ आ रही है, थ्री यहाँ चली गई, तो बाकी बची किसमें जाएगी, आई टू में, तो एट माइनस थ्री कितनी बची, फाइव एम्पियर। सेम ऐसी समझ लो, फाइव और थ्री यहाँ ऐड हो रही थी, यहाँ एट गई, जब एट में से थ्री चली गई बाकी कहाँ गई, यहाँ पे गई फाइव एम्पियर। अब फाइव एम्पियर इस नोड पे लगाओ जे थ्री पे, जे थ्री पे फाइव इधर से आ रही है, टेन इधर से आ रही है, और यहाँ लिख रखा है I three, और पूछा है कि इस I three में बताओ कितनी होगी, ये I three भी इस नोड पर आ रही है, तो नोड पर इनकमिंग current या all total current is equal to क्या होता है, जीरो होता है। Incoming is equal to outgoing, outgoing यहाँ कोई है नहीं, सिर्फ यहाँ पर कौन सी current है, इनकमिंग current है, तो आउटगोइंग तो जीरो के बराबर ही होगी ना। तो यहाँ पर वैल्यू कितनी होगी, टेन फाइव, तो यहाँ कितनी होनी चाहिए कि वैल्यू जीरो हो जाए, माइनस फिफ्टीन, तभी तो ऑल जो टोटल current होगी वो हमारी कितनी होगी, माइनस फिफ्टीन। तो टेन और फाइव कितनी हो गई, माइनस फिफ्टीन यहाँ पर हो गई, क्योंकि एरो यहाँ पर कहाँ है, अंदर की तरफ ये एरो है। अगर यही एरो बाहर की तरफ होता, यही एरो कैसे होता, ऐसे। और अब कहते हैं I three बताओ, अब I three कैसे निकलेगी? Incoming current is equal to outgoing current, तो टेन और फाइव कितनी हो गई? Fifteen ampere. अब ये देखो प्लस की है, अब जो फिफ्टीन एम्पियर है वो किसकी है? प्लस की है। तब current कहाँ आ रही थी? अंदर की तरफ आ रही थी, नोड में इनकमिंग थी, तो इनकमिंग में ये कितनी आ रही थी? माइनस फिफ्टीन आ रही थी, ठीक है। तो इस तरीके से तुम किरचॉफ्स current लॉ लगा के किसी भी जंक्शन पर, हमेशा किस पे लगता है? जंक्शन पर, नोड पर, तुम किसी भी ब्रांच में current को क्या कर सकते हो? फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक। तो ये हमारा क्या हो गया? Kirchhoff's current law. अब हम पढ़ते हैं किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। कौन सा लॉ पढ़ते हैं आप? किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ। तो नेक्स्ट जो तुमने पढ़ना है वो कौन सा है? KVL, Kirchhoff's voltage law, second law, या लूप रूल, लूप रूल या लूप लॉ या किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। यहां पर ये चीज क्या कह रहा है, जैसे वहां पर कही थी सम ऑफ ऑल current या sum of all algebraic current is equal to zero या incoming current at any node is equal to outgoing current at said node, ये चीज बताई थी। अब किरचॉफ वोल्टेज लॉ में क्या कहता है, वोल्टेज के बारे में कह रहा है कि किसी भी क्लोज सर्किट में, किसी भी क्लोज सर्किट में इन एनी क्लोज पाथ या circuit, in any close path या network, voltage rise is equal to voltage fall या voltage drop. At any, in any closed path or a network, voltage rise in equal to voltage drop या voltage fall. कोई भी नेटवर्क अगर दे दिया है, उस नेटवर्क में या कोई भी क्लोज पाथ अगर दे रखा है, या क्लोज पाथ कहो या लूप कहो, यहाँ क्लोज पाथ भी लिख सकते हैं और यहाँ पर क्या भी लिख सकते हैं, लूप भी लिख सकते हैं। इन एनी लूप या in any close path voltage rise, जितनी भी वोल्टेजेस हैं, voltage rise is equal to voltage fall, जितनी वोल्टेज राइज हो रही है वो बराबर होती है वोल्टेज फॉल के। या फिर दूसरी डेफिनेशन और तुम क्या लिख सकते हो, और algebraic, algebraic sum of all voltage Algebraic sum of voltages या all voltages is equal to zero. ये लिख देना इन एनी क्लोज पाथ या loop. In any close path और loop algebraic sum of all voltages is equal to zero. दोनों ही हमारी क्या है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ को डिफाइन करती हैं। जैसे फर्स्ट लॉ है, फर्स्ट लॉ के हिसाब से हमने क्या कहा, voltage rise is equal to voltage fall. Total जितनी वोल्टेज राइज हुई है वो इक्वल किसके होगी, टोटल वोल्टेज फॉल के। या फिर क्या चीज कही है, in any close path algebraic sum of all voltages is equal to zero. Algebraic sum, algebraic sum का मतलब है साइन के साथ वोल्टेज लेनी है, कहाँ पे वोल्टेज बढ़ रही है, कहाँ वोल्टेज घट रही है, कितनी वोल्टेज में इंक्रीमेंट हुआ, कितनी वोल्टेज में डिक्रीमेंट हुआ, is called algebraic sum. Algebraic sum क्या है, साइन के साथ हमें वोल्टेज लेनी है। तो जितने भी क्लोज पाथ में वोल्टेज होगी, तो यहाँ क्लोज पाथ लिखना जरूरी है, in any close path sum of all voltages is equal to zero. जितनी भी वोल्टेजेस पूरे पाथ में होंगी, पूरे क्लोज लूप में होंगी, उन सब की वैल्यू कितनी आती है, जीरो। अब क्योंकि ये लूप में लगता है, मैश में लगता है, या तो मैश भी कहते हैं या लूप भी कहते हैं, इसलिए इसे कौन सा रूल भी बोलते हैं, लूप रूल। और वहां पर वो जंक्शन पर लग रहा था, इसलिए उसे कौन सा रूल बोलते हैं, जंक्शन रूल। ठीक है, तो जंक्शन और लूप क्यों बोलते हैं। दूसरी चीज, अब यहाँ पर जैसे वो था एनर्जी चार्ज कंजर्वेशन, ऐसे ये वाला जो होता है ये क्या होता है, एनर्जी कंजर्वेशन। ये वाला जो रूल है ये किसे रिप्रेजेंट करता है, एनर्जी कंजर्वेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो केवीएल हमारा क्या होता है, एक तरीके से एनर्जी कंजर्वेशन को या लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन को ये क्या करता है, फॉलो करता है। या केवीएल को हम क्या भी कहते हैं, कौन सा रूल भी कह सकते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन रूल भी या लॉ भी कह सकते हैं, लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन इसे यहाँ पर कह सकते हैं, लॉ ऑफ। अब एनर्जी कंजर्वेशन कैसे, जो एनर्जी हम डिफाइन करते हैं वो पावर के टर्म में करते हैं। एनर्जी इज इक्वल्स टू क्या होता है, इंटीग्रेशन ऑफ पी डी टी, और पी इज इक्वल्स टू कितना होता है, वी आई। तो किसी भी सर्किट में जो वोल्टेज निकल रही है उसमें कोई ना कोई उसकी वजह से क्या भी फ्लो हो रही होगी, current भी फ्लो हो रही होगी। तो अगर हम क्या करें, वी जितनी भी सर्किट में current फ्लो हो रही है या हम वोल्टेज निकाल रहे हैं उसमें उसकी current को भी क्या कर दिया जाए, मल्टीप्लाई कर दिया जाए, तो हर जगह क्या आ जाएगा, V I V I V I V I आ जाएगा। तो इसलिए हम क्या कहते हैं, ऑल जो वी आई है, total V I is equal to कितना आएगा, जीरो आएगा। इसलिए हम कह देते हैं कि ये किसको फॉलो करता है, एनर्जी कंजर्वेशन को फॉलो करता है। एक छोटा सा सर्किट तुम इससे किससे भी डिफाइन कर सकते हो, कोई छोटा सा एक सर्किट बना लो और उससे यहाँ पर ये शो कर दो कि ये किसे शो कर रहा है, वोल्टेज राइज और वोल्टेज फॉल को यहाँ पर क्या कर रहा है, शो कर रहा है। जैसे मान लो कोई ये सर्किट है, अभी रेजिस्टेंस नहीं बता रहे हैं, रेजिस्टेंस को अलग से लगा के दिखाएंगे, यहाँ पर खाली वोल्टेज वोल्टेज को दिखा रहे हैं। यहाँ रेजिस्टेंस भी हो सकता है, वोल्टेज भी हो सकती है।
ये तीन डिफरेंट क्या हो गए, यहाँ रेजिस्टेंस भी हो सकता है, कोई भी एलिमेंट भी हो सकता है और वोल्टेजेस भी हो सकती है। और ये हमारी क्या हो गई, वी सोर्स हो गई। ये बैटरी का निगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल। ये क्या बना दिया, लूप। ये हमने एक लूप या फिर क्या बना दिया, मैश बना दिया। और इसमें फ्लो होने वाली current हमने कितनी कह दी, आई कह दी, ठीक है। इसमें फ्लो होने वाली current हमने कितनी कह रखी है, आई कह रखी है यहाँ पर, सही है। अब यहाँ पर ये जो तीन अलग अलग एलिमेंट रख रहे हैं, इसकी वोल्टेज कह दी हमने V1, इसकी V2 और इसकी V3, और ये वाली जो बैटरी की वोल्टेज है उसे कितनी कह दी, V। यहाँ पर अब क्या होता है, अभी मैं ऐसी चार टर्मिनल खुद मान रही हूँ कि यहाँ मान लो प्लस है माइनस है, प्लस है माइनस है, प्लस है माइनस है, तो यहाँ टोटल वोल्टेज कितनी हो गई, अगर हम कुल वोल्टेज देखें यहाँ टोटल वोल्टेज कितनी हो गई, देखो V, नेक्स्ट किसका नंबर आया V1, नेक्स्ट किसका नंबर आया V2। ये लूप लगाया और लूप में चलते जाएंगे और सिर्फ किस किस को नोट करना है, सिर्फ वोल्टेज को नोट करना है। नेक्स्ट इसका नंबर आया V3 is equal to zero. तो देखो नेट वोल्टेज बराबर किसके हो गई, जीरो के हो गई, कि जितनी भी इस लूप में वोल्टेज थी, जितनी भी इस लूप में वोल्टेज की वैल्यू थी, all is equal to zero sign के साथ। अब साइन सबके देखो ऐसे हैं, माइनस से प्लस, अच्छा प्लस ये चीज, ये प्लस से माइनस है तो माइनस, फिर प्लस से माइनस है माइनस, फिर प्लस से माइनस है माइनस। ये क्यों लिया ये अभी बता देंगे, यहाँ खाली रूल समझाने के लिए एक छोटी सी इक्वेशन लिखना जरूरी था, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, ऐसे छोटी सी इक्वेशन यहाँ पर लिख दी, ठीक है। तो ये देखो ये हो गई ऑल इक्वेशन साइन के साथ, V है प्लस का, बाकी सारे V किसके हैं, माइनस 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 के, तो ऑल वोल्टेज जीरो। या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं, ये तो हो गया sum of all voltage is equal to zero, V is equals to V one plus V two plus V three, ये हो गया ये वाला। वोल्टेज राइज ये है, माइनस से प्लस आ रहे हैं तो राइज कह दिया, वोल्टेज फॉल प्लस से माइनस जा रहे हैं तो फॉल, तो जितनी वोल्टेज राइज थी वो हमेशा बराबर होगी किसके, वोल्टेज फॉल के, ठीक है। अब यहाँ पर अगर ये इसमें कितनी current फ्लो कर रही है, देखो आई current फ्लो कर रही है, लूप है तो लूप में इसमें कितनी current फ्लो कर रही है, आई। तो अगर मैं हर उसकी कितनी पावर डिलीवर कर रहा है या कितनी पावर एब्जॉर्ब कर रहा है, हम इसे क्या भी कह सकते हैं, deliver power is equal to absorb power. और एनर्जी कंजर्वेशन यही तो होता है कि जितनी एनर्जी ली और उतनी ही एनर्जी अगर दे दी, एनर्जी जितनी एब्जॉर्ब कर रहा है और उतनी ही एनर्जी क्या कर रहा है, डिलीवर, या डिलीवर जितनी एनर्जी करी उतनी ही एनर्जी किसी ने अगर एब्जॉर्ब कर ली तो वो एनर्जी क्या हो गई, कंजर्व हो गई। तो energy conservation is equal to एनर्जी डिलीवर्ड या power delivered is equal to power absorb. तो अगर मैं हर सोर्स की पावर निकाल लूं तो हर सोर्स की पावर कितनी होगी, V I V I V I. तो सब में क्या कर दिया मैंने, आई से मल्टीप्लाई कर दिया। तो सब में अगर आई से मल्टीप्लाई कर दिया तो पावर आ गई, ये हो गई डिलीवर पावर, ये हो गई एब्जॉर्ब पावर। तो deliver power is equal to किसकी आ गई, एब्जॉर्ब पावर की आ गई। यहाँ पर जितनी पावर डिलीवर करी उतनी ही पावर क्या कर ली, एब्जॉर्ब कर ली। तो इसलिए इसे हम कौन सा लॉ भी बोलते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन रूल भी बोलते हैं। तो ये एनर्जी कंजर्वेशन को फॉलो करता है, रूल को बताता है। और जो पहले वाला था वो हमारा किसको बता रहा था, जो current रूल था वो बता रहा था एनर्जी, अ, चार्ज कंजर्वेशन को। तो वो चार्ज कंजर्वेशन रूल भी कहलाता है, या लॉ ऑफ चार्ज कंजर्वेशन, ये लॉ ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन भी कहलाता है। तो दोनों लॉ समझ में आ गए अच्छे से। current लॉ एनी जंक्शन पर, at any junction incoming current is equal to outgoing current. Voltage law, it any, in any close path voltage rise is equal to voltage fall. या ये भी कह सकते हैं यहाँ वोल्टेज राइज और फॉल के टर्म में कह दी, राइज और फॉल तुम ड्रॉप के टर्म में और इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के टर्म में भी कह सकते हो। Increasing voltage is equal to decreasing voltage, ऐसे भी बोल सकते हो। या फिर sum of all algebraic voltages is equal to zero. अब तुम्हें ये साइन के बारे में बात बताते हैं। अब किसके बारे में तुम्हें बताते हैं, साइन, कि हम जो ये वोल्टेज हमने ली है, current वाले में तो कोई दिक्कत नहीं थी, इनकमिंग current को एक प्लस से दिखा दिया, आउटगोइंग को माइनस से, या फिर दोनों को एक जगह से अगर आ रही है जा रही है नॉर्मल साइन से हमने रख लिया। लेकिन किसी लूप में हम वोल्टेजेस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर शो करते हैं। देखो ये मान लो हमारी बैटरी है और इस बैटरी में एक टर्मिनल होता है निगेटिव और एक टर्मिनल क्या होता है पॉजिटिव। ये हमारी कोई बैटरी है, एक टर्मिनल होता है निगेटिव, एक टर्मिनल होता है पॉजिटिव, और वी इसकी क्या कह दी, वैल्यू हमने कह दी। अब अगर इसमें current इस तरीके से जा रही है, फ्लो कर रही है, हमने डायरेक्शन ले रखी है, हमने डायरेक्शन दी है आई की, अगर हमने खुद डायरेक्शन दी है इस तरीके से, ठीक है, ऐसे डायरेक्शन ये वाली दे रखी है इस बैटरी में। कभी भी अगर हम निगेटिव से पॉजिटिव में जाते हैं, कभी भी अगर current बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जा रही है, पॉजिटिव से निकल रही है, इसका मतलब निगेटिव की तरफ तो आ रही है लेकिन पॉजिटिव से बाहर निकल रही है। तो कभी भी अगर पॉजिटिव से बाहर निकलती है तो पहले भी तुम्हें कहा था डिलीवरी की बात होती है कि वहां पे पावर या वोल्टेज जो भी चीज हो रही है वो डिलीवर हो रही है। पावर क्या होती है, डिलीवर होती है अगर बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकलती है। तो हम इसे क्या कहते हैं कि यहाँ पर जो वोल्टेज है वो लो टू क्या जा रही है, हाई जा रही है, लो टू हाई, इसका मतलब वोल्टेज इंक्रीजिंग है। तो वोल्टेज इंक्रीजिंग है तब हम साइन किसका लेते हैं, प्लस का लेते हैं। तब हम वी किसका लेंगे, प्लस का लेंगे कि अगर बैटरी में जो वोल्टेज में जो सोर्स है उसमें जो current है वो निगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जा रही है, इसका मतलब बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से current निकल रही है, पॉजिटिव टर्मिनल से निकल रही है, या लोअर टर्मिनल से higher terminal, low to high बोलो या निगेटिव टू पॉजिटिव बोलो, क्या बोल सकते हो? लो टू हाई भी बोल सकते हैं या क्या भी बोल सकते हैं, निगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ अगर current जा रही है तो वी किसका लेते हैं, प्लस का लेते हैं। लेकिन अगर बैटरी में जो current है वो उल्टी आ रही है, कि हमने कोई current है वो बैटरी में क्या हो रही है, उल्टी आ रही है, नीचे की तरफ आ रही है, पॉजिटिव से नेगेटिव। अगर कभी भी current हाई टू लो जाए तो यहाँ वोल्टेज क्या होती है, फॉल होती है। वहां वोल्टेज राइज हो रही थी, यहाँ वोल्टेज क्या हो रही है, फॉल हो रही है। तो हाई टू लो अगर जाती है वोल्टेज, हाई टू लो या पॉजिटिव से निगेटिव टर्मिनल की तरफ अगर किसी वोल्टेज में current जा रही है, किसी सोर्स में current जा रही है, तो उस बैटरी की जो वैल्यू लेते हैं उसके अक्रॉस जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, माइनस we. ये चीज़ एक तो हमें याद रखनी है कि हम कैसे साइन रिप्रेजेंट करते हैं कि अगर बैटरी में जो current होती है वो निगेटिव से पॉजिटिव जा रही है या पॉजिटिव से निकल रही है तो, तो वी हमेशा लेंगे प्लस का। लेकिन अगर पॉजिटिव में एंटर कर रही है, एब्जॉर्ब कर रही है, तो एब्जॉर्ब कर रही है तो वोल्टेज में कमी आएगी। तो एब्जॉर्ब करने का मतलब क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर अब वोल्टेज कितनी हो जाएगी, माइनस we. तो ये तो हो गया वोल्टेज सोर्स की। अगर कहीं बैटरी दी या वोल्टेज सोर्स दिया तब ये होगा। और ये सिर्फ किसमें होता है, डीसी में होता है, एसी में ऐसा नहीं होता। तो डीसी के बारे में अभी इतना तुम्हें यहाँ पे दिया नहीं था तो बताया नहीं, लेकिन अभी जब एसी स्टार्ट करेंगे ना तो उससे पहले एसी और डीसी में डिफरेंस बताकर ही स्टार्ट करेंगे। तो डीसी में ही ये रूल होता है, एसी में तो वैल्यू तुम्हारी क्या होती रहती है, बार बार चेंज होती रहती है, तो सोर्स का वहां पर ऐसा कोई रूल नहीं होता है, वो तुम्हारा बस current पे डिपेंड करती है। नेक्स्ट चीज है, ये तो हो गए सोर्स, ये हमारे क्या हो गए सोर्स के बारे में। फिर अगली चीज है रेजिस्टेंस के, या तो रेजिस्टेंस या कोई भी जो तुम्हारे एलिमेंट है। फिर अब बात करते हैं हम उनकी एलिमेंट्स की। एलिमेंट्स के बारे में पहले भी जब मैंने एल और सी बताए थे या आर बताया था तो वहां भी ये चीज बताई थी, यहाँ भी एक बार दोबारा बता देते हैं। अगर ये रेजिस्टेंस दिया है और इसमें current तुम्हारी क्या कर रही है, इस तरीके से फ्लो कर रही है, current तुम्हारी क्या कर रही है, इस तरीके से फ्लो कर रही है, तो इसका टर्मिनल जहां से current एंटर करती है हम उसे ज्यादातर क्या मानते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल ही मानते हैं, और लीविंग को क्या मानते हैं, निगेटिव। अगर हम खुद मान रहे हैं, अगर मान लो हमें रेजिस्टेंस में खुद टर्मिनल मानने हैं, अगर हमें रेजिस्टेंस में खुद वैल्यू माननी है रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज की किसी भी चीज की, तो हमें क्या करना होता है कि हम ज्यादातर current को एंटरिंग कहाँ से मानते हैं, पॉजिटिव से। current को एंटरिंग कहाँ से मानेंगे, पॉजिटिव से, और ये निकलती कहाँ से है, निगेटिव से निकल रही है। तो हमें पता है जब पॉजिटिव में एंटर करती है, पॉजिटिव में।
तो पॉजिटिव का मतलब क्या है, हाई टू लो हो रही है वोल्टेज, इसका मतलब वोल्टेज हमेशा कैसी लेंगे, निगेटिव की लेंगे। तो अगर यहाँ I current जा रही है और आर इसका रेजिस्टेंस है तो वी बराबर क्या होता है, I R होता है। तो यहाँ पर जो वोल्टेज होगी वो कितनी होगी, I R तो होगी, इसका मतलब कोई वैल्यू मान लो we one वो तो होगी, लेकिन साइन के अकॉर्डिंग क्या आएगा, तो प्लस से जब कभी भी एंटर होगा तो साइन हमेशा क्या आएगा, माइनस। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे हमें कैसे पता रेजिस्टेंस में साइन प्लस है माइनस है, हमेशा खुद लेंगे ये साइन हम और बार बार बदलेंगे नहीं। एक बार जो सर्किट में हमने रेजिस्टेंस का साइन ले लिया, जब तक वो न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं हो जाता रेजिस्टेंस में वो ही साइन लेके रखेंगे। साइन कैसे लेते हैं, जो मेन current तुम उसमें शो करोगे, current की डायरेक्शन जो हम शो करेंगे न्यूमेरिकल सॉल्व करते टाइम, प्लस लेंगे जहां से current एंटर करती है, माइनस लेंगे जहां से current लीव करती है। और कोई बच्चा अगर उल्टी ले लेता है तो भी सवाल गलत नहीं होगा, बस ये चीज याद रखना, प्लस में अगर एंटर करते हुए लोगे तो क्या आएगा यहाँ, माइनस I R आएगा। लेकिन अगर यही चीज हमारी क्या हो जाए, ये रेजिस्टेंस है, इसमें ये वाला टर्मिनल निगेटिव है और ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव, और अब जो current जा रही है कि मान लो यही रेजिस्टेंस था, इसी रेजिस्टेंस में एक current तो ऐसे जा रही है लेकिन दूसरी current ऐसे आ रही है, इसी ब्रांच में दो जगह से current दो के कारण फ्लो कर रही है, एक नीचे लूप में एक ऊपर लूप में, तो जाएगी तो इसी रेजिस्टेंस से। अब जो current की डायरेक्शन हमारे पास आई जो हमने मानी थी, हमने तो ये मान रखी थी, लेकिन जो उसमें current फ्लो कर रही है वो कैसे फ्लो कर रही है, माइनस से एंटर कर रही है और प्लस में जा रही है। तो कभी भी अगर माइनस से प्लस की तरफ जाती है तो हमेशा वोल्टेज क्या लेनी है, प्लस की। तो वोल्टेज V बराबर तो क्या है, I R. तो आप किसका लेंगे, I R plus का लेंगे, ठीक है। यहाँ हम क्या भी कह सकते हैं, होगा drop minus I R, drop मतलब कमी, ड्रॉप मतलब कमी, और अगर किसी चीज में ड्रॉप हो रहा है तो वैल्यू हमेशा क्या आएगी, लेस आएगी पहले से, तो लेस आएगी इसलिए हमने क्या कर दिया, टोटल में से माइनस we are कर दिया, माइनस I R कर दिया, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, इस वाले में, इस वाले सर्किट में, इसमें जो current है वो रेजिस्टेंस के अपोजिट है, इसका मतलब इसके अकॉर्डिंग जो हमने साइन दिया है, साइन हमने क्या कहा है, साइन हमेशा कैसे देते हैं, प्लस से आते हुए, तो हमारे हिसाब से तो current ऐसे आनी चाहिए, लेकिन इनके हिसाब से current जा रही है ऐसे, तो आई को अब हम कैसा लेंगे, माइनस ऑफ आई, आई जो लेंगे आनी तो चाहिए ऐसे लेकिन जा रही है ऐसे, तो अब ये आई बराबर क्या हो गई, माइनस ऑफ आई, और माइनस ऑफ आई क्या होता है, I R. तो इतना ज्यादा लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है, बस तुम्हें ये चीज याद रखनी है कि वोल्टेज निगेटिव टू पॉजिटिव जाएगी तो हमेशा क्या लेंगे, प्लस। सोर्स में अगर प्लस से माइनस आएगी तो क्या लेंगे, माइनस। रेजिस्टेंस में प्लस से माइनस जा रहे हैं तो माइनस I R, minus से प्लस जा रहे हैं तो प्लस I R. हम हमेशा जो रेजिस्टेंस में पोलैरिटी लेते हैं वो क्या देख के लेते हैं कि current एंटर हो रही है, और जहां से current एंटर होती है उसे कौन सा लेते हैं, प्लस, और दूसरे वाले को कौन सा देते हैं, माइनस। उसके बाद देखते हैं कि लूप लगाने पर क्या होगा, लूप लगाने पर और उसमें क्या चेंजेस आते हैं। तो ये हमारे क्या हो गए हैं, किरचॉफ्स लॉ हो गए हैं। किरचॉफ्स का कौन से, फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ, दोनों लॉ यहाँ किरचॉफ का बता दिया। नेक्स्ट जो तुम्हारा टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक तुम्हारा यहाँ पर क्या है, नोड एनालिसिस, नोड और मैश एनालिसिस, ठीक है। तो किरचॉफ्स के जो न्यूमेरिकल है वो इसी में ही हो जाते हैं। जो नेक्स्ट एडवांटेजेस या ये कहो example of Kirchhoff law, Kirchhoff law क्या कहा है, डीसी सर्किट को क्या करने के काम आता है, सॉल्व करने के। कोई भी तुम्हारे सर्किट है उनका सबसे बेसिक जो रूल लगते हैं वो कौन से रूल लगते हैं, किरचॉफ लॉ ही लगाए जाते हैं। कोई भी सर्किट होते हैं, नेटवर्क होता है, उसमें जो रूल लगते हैं वो कौन से लगते हैं, किरचॉफ। तो किसी भी सर्किट को, electrical सर्किट को सॉल्व करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, किरचॉफ्स रूल का यूज करते हैं, Kirchhoff current law, Kirchhoff voltage law. अब जो इनका एडवांटेजेस या एक तरीके से इनकी एप्लीकेशन हो गई, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, नोडल एनालिसिस या node analysis and mesh analysis. Current law है तो क्या होगा, नोड का एनालिसिस, और वोल्टेज लॉ है तो क्या होगा, वोल्टेज लॉ है तो यहां पर होगा तुम्हारा मैश का एनालिसिस। तो पहला क्या है, नोडल एनालिसिस। पहला जो चीज है तुम्हारी वो क्या है, नोडल एनालिसिस। तो देखते हैं यहाँ कोई न्यूमेरिकल दे रखा होगा, ठीक है, यहाँ पे दे भी रखा है नोडल और मैश। तो नोडल एनालिसिस, नोडल एनालिसिस क्या होता है, जब हम किसी नोड का एनालिसिस करते हैं कि किसी नोड पर कितनी current फ्लो कर रही है, या नोड का एनालिसिस कर कर हम किसी भी सर्किट में current, वोल्टेज, जो मर्जी उस चीज को क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है, नोडल एनालिसिस कहलाता है। तो नोडल एनालिसिस में हम क्या काम करते हैं, नोड पे लग रहा है ना ये, तो नोड हमेशा कौन सा लॉ पे काम करता है, केसीएल। नोड या जंक्शन रूल हमने कौन सा बताया था, केसीएल बताया था। तो नोड रूल लगाने के लिए, नोड का एनालिसिस करने के लिए हमें कौन से रूल का यूज करना पड़ेगा, केसीएल। तो केसीएल यूज करके हम क्या करते हैं, नोडल एनालिसिस करते हैं। दूसरी चीज, अब केसीएल यूज करके हम किसका एनालिसिस कर रहे हैं, नोड का। अब किसी भी ब्रांच में रेजिस्टेंस वगैरह होते हैं, सप्लाई वगैरह होती है, तो अभी हमने क्या कहा था, वी बराबर I R, I बराबर we are, ये सब भी यूज करे थे। तो केसीएल के साथ चाहे नोड एनालिसिस हो या मैश एनालिसिस हो, दोनों में ही क्या जरूर लगता है, ओम्स लॉ जरूर लगता है। तो केसीएल तो यूज करेंगे करेंगे, साथ में क्या भी यूज करेंगे, ओम्स लॉ भी यूज करेंगे। तो इन दोनों लॉ को यूज कर कर हम क्या करते हैं, नोडल एनालिसिस करते हैं। फिर अगला होता है मैश एनालिसिस। मैश एनालिसिस में क्या है, मैश क्या है या लूप रूल तुम्हें क्या कहा था, किरचॉफ वोल्टेज रूल। क्या, किरचॉफ वोल्टेज लॉ। तो फिर से हमें क्या करना है, अब एनालिसिस जो करना है, अब जो वोल्टेज और current निकालनी है किसी भी ब्रांच में, किसी भी सर्किट में, वो किसकी हेल्प से निकालनी है, मैश की हेल्प से। और मैश हमेशा कहाँ लगता है, केवीएल में। तो केवीएल का यूज कर कर मैश का एनालिसिस करना है हमें। एनालिसिस मतलब एक तरीके से स्टडी करना है। ओम्स लॉ दोनों में लगेगा, क्योंकि ओम्स लॉ क्या है, वी बराबर आई आर, आई बराबर वी अपॉन आर. ये current वोल्टेज रेजिस्टेंस में एक रिलेशनशिप देता है ताकि हम किसी भी जगह पर current का रूल लगा सकें, किसी भी जगह पर वोल्टेज का रूल लगा सकें। तो केवीएल प्लस ओम्स लॉ तो दोनों में ही, मतलब ओम्स लॉ तो दोनों में ही यूज होगा। तो अगर ओम्स लॉ लिखो भी नहीं तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, ये नॉन है। बस ये चीज जरूर लिखनी है कि नोडल एनालिसिस के लिए हम केसीएल लगाते हैं, मैश एनालिसिस के लिए हम केवीएल लगाते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, दो तीन दो तीन दोनों के ही न्यूमेरिकल यहाँ पर करके देख लेते हैं कि नोडल एनालिसिस में यहाँ पर क्या होगा और केसीएल में यहाँ पर, मैश एनालिसिस में यहाँ पर क्या होगा। तो ये हमारे कुछ न्यूमेरिकल दे रखे हैं नोड के और मैश के, ये चार न्यूमेरिकल यहाँ पर शो कर रखे। तो एक काम करते हैं, इस वाले लेक्चर को तो हम यहीं पे फिनिश करते हैं क्योंकि चार न्यूमेरिकल है, वैसे भी ये जल्दी जल्दी हो नहीं पाएंगे। तो एक अगला लेक्चर लेते हैं और उस अगले लेक्चर में क्या करते हैं, चार पांच जितने भी न्यूमेरिकल होंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में सबके एग्जाम्पल आपको बता देंगे। तो इस लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं, अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।